सावधान सावधान ध्यान दें, आज रात तबाह हो जाएगी धरती। पृथ्वी की ओर तेजी से आ रहा 60 मंजिला बिल्डिंग के आकार का एस्ट्रॉइड, नासा ने जारी कर दिया अलर्ट। नासा ने हाल ही में एक विशाल एस्टेरॉइड को लेकर के अलर्ट जारी किया है। नासा ने बताया कि काफी खतरनाक रफ्तार से धरती को और एक एस्टेरॉइड बढ़ रहा है। इसका आकार 720 फीट है, जो एक 60 मंजिला बिल्डिंग के बराबर है। इसकी पहचान 2024 ऑन के रूप में हुई है। इसके 15 सितंबर को धरती के काफी नजदीक से गुजरने की संभावना है। ये धरती से लगभग छह लाख बीस हजार मील की दूरी से गुजरेगा। लेकिन नासा ने बताया कि एस्टेरॉइड इस दौरान अपने रास्ते से थोड़ा भी इधर उधर हुआ तो धरती को एक बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है। नासा ने बताया कि हमारी neo near earth object observation प्रणाली ने हाल ही में इस एस्टेरॉइड को ट्रैक किया था। इसके बाद से हम लगातार इस पर नजर रखे हुए हैं। ये 15 सितंबर को धरती के काफी करीब से गुजरेगा। नासा ने बताया इसकी दूरी धरती चांद की दूरी का 2.6 गुना है। पच्चीस हजार मील प्रति घंटे की रफ्तार से आ रहा 720 फीट वाला यह 2024 ऑन धरती के पास से गुजरने वाले आम एस्टेरॉइड से काफी बड़ा है। नासा ने कहा कि अगर यह अपने पथ से थोड़ा भी इधर उधर हुआ तो हमारी चिंता बढ़ सकती है। ये धरती पर भारी तबाही ला सकता है। नासा ने बताया कि हमारी neo near earth object observation प्रणाली ने हाल ही में इस एस्टेरॉइड को ट्रैक किया था। इसके बाद से हम लगातार इस पर नजर रखे हुए हैं। ये 15 सितंबर को धरती के काफी करीब से गुजरेगा। नासा ने बताया इसकी दूरी धरती चांद की दूरी का 2.6 गुना है। पच्चीस हजार मील प्रति घंटे की रफ्तार से आ रहा 720 फीट वाला ये 2024 ऑन धरती के पास से गुजरने वाले आम एस्टेरॉइड से काफी बड़ा है। नासा ने कहा कि अगर यह अपने पथ से थोड़ा भी इधर उधर हुआ तो हमारी चिंता बढ़ सकती है। ये धरती पर भारी तबाही ला सकता है। कैलिफोर्निया में नासा की जेट प्रोपल्शन लेबोरेटरी एस्टेरॉइड को ट्रैक कर और उसका स्टडी कर रहा है। हाई क्वालिटी वाले रडार और ऑप्टिकल टेलीस्कोप के जरिए जेपीएल के वैज्ञानिक 2024 ऑन के आकार, आकृति और संरचना पर विस्तृत डेटा एकत्र कर रहे हैं। इससे किसी भी संभावित खतरे को कम करने के लिए रणनीति विकसित करने के लिए महत्वपूर्ण है। नासा का ग्रह रक्षा समन्वय कार्यालय ऐसे ऑब्जेक्ट्स की पहचान और उनके संभावित खतरों को ट्रैक करता है। हालांकि नासा ने इसके पृथ्वी से टकराने की संभावना काफी कम बताई है, फिर भी इसने वैज्ञानिकों की दिलचस्पी बढ़ाई है। यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी एएसए और दुनिया भर के अलग अलग यूनिवर्सिटी एस्टेरॉइड की स्टडी में नासा के साथ दे रहे हैं। इससे इन खगोलीय पिंडों को बनाने वाली सामानों को बेहतर ढंग से समझने और सौर मंडल की रहस्य को समझने में काफी मदद मिलने की संभावना रहती है। नासा लगातार 2024 ऑन पर अपडेट जारी कर रहा है। नासा अपनी वेबसाइट और सोशल मीडिया चैनलों के जरिए अपडेट और जानकारी दे रहा है। इसके मुताबिक इस एस्टेरॉइड को धरती के उत्तरी गोलार्ध से गुजरते हुए देखा जा सकता है। आकाश को देखने वाले वर्चुअल टेलीस्कोप के अलावा आप नासा के लाइव फीड से इसे देख सकते हैं।